प्यारे दोस्तो एस्टेडी विद एसकेसी यूटूब चैनल में आप सभी का स्वागत मैं स्मित कुमार आपके लिए लाया हूँ आज का नया टोपिक भिन इस वीडियो के माध्यम से हम आज भिन पर चर्चा करेंगे भिनों के परकार किया हैं यह हम इसमें देखते हैं गूं के प्रकार के लिए पहला भिन है हमारा उचित भिन अचित भिन इंग्रेजी में प्रफर फ्रेक्शन बोलते हैं ऐसे भिन जिसमें अंच का मान हर से छोटा होता है ऐसे स्थी जो भिम होंगे उचित हम क्या ही जैसे तीन बटे चार नो बटे बारह और दो बटे पांच तो देखें आपे चार बारह और पांच यह सभी ऊपर अंस है और क्या है हर और इसमें हर का मान अंस से अधिक हैं अगला टोपिक विशम भिन या अनुचित भिन जिसको अंग्रेजी में इंप्रोपर फ्रेक्शन बोलते हैं ऐसे भिन जिसमें अंस का मान हर से बड़ा हो जाए जैसे दो बटा एक चार बटा तीन और ग्यारा बटे दो तो दे मिस्त्र भिन तो मिस्त्र भिन की पहचान क्या है ऐसे भिन जिनका निर्मान पूर्णांग और भिन मिलकर करते हैं ठीक है जैसे पांच सही तीन बटे आठ तो को यहां पर पांच पूर्नांग हो गया और तीन बटे आठ क्या हो गया हमारा भिन तो इसमें पूर्नांग भी है और भिन भी है आगे है मिस्त्रित भिन जिसको अंग्रेज में complex fraction बोलते हैं इसकी पैचान क्या है इसके पहचान है ऐसे भिन जिसमें अंस पर हर दोनो भिन या अंस या हर में से कोई एक भिन हो तो ऐसे कहलाते हमें मिस्रित भिन जैसे दो बटे तीन और बटे क्या है चार तो देखिए दोस्तों इसमें दो बटा तीन क्या हमारा हो गया ये तो हो गया भिन और चार जो है हमारे यहां पर हो गया पूर्णांग ठीक है दूसर देखते हैं धन लेके इसमें दो बटा तीन बटे तीन बटे आठ तो देखो यहां पर अंस और यहां पर हर दोनों क्या हैं इसमें भीन है तो इनकी पैचन इस प्रकार है अगला टोपिक वेतकरम भीन जिसको अंगरेजी में रेसेप्रोकल फ्रेक्शन बोलते हैं ऐसे भीन जिसमें अंस वेहर को आपस में बदल कर प्राप्त धिन जो होती है वो हमारी वेतकरम भीन के लाती है जैसे मैंने एक्जमपल लिया है इसमें तीन बटे आठ का वितकरम भीन होगा तो तीन बटे आठ का वितकरम क्या होगा अभी मैंने बताया कि अंस को हर हर को अंस में चेंज कर दो तो वो हमारा वितकरम भीन के लाएगा तो यहाँ तीन है तो यहाँ पे ले लेंगे आठ और यह हो गया तीन तो हम कह सकते हैं कि तीन बटे आठ का वेतकरम भीन क्या हो गया आठ बटे तीन हम जो है ऐसे भीनों को प्राप्त करने के लिए अंस को हर, हर को अंस में बदलते हैं आगे विदत भीन जिसको कंटिन्यूड फ्रेक्शन बोलते हैं ऐसा कोशन बहुती मोस्ट इंपोर्टेंट कोशन होता है जैसे 1 प्लस 1 बाई 2 प्लस 3 बाई 4 अपोन 5 प्लस 1 बाई 2 ठीक है तो इस प्रकार की जो स्रीज होगी भीनों में वो होगी हमारी विदत भीन की वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज सिस्क्राइब और लाइक शेर करना मत भूलना और वीडियो में एक बैल आइकन का बटन भी है उसको भी आप क्लिक कर लेना जिससे कि आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकिशन मिलता राए और अगली वीडियो में हम पढ़ेंगे भीनों की तुलना छोटा भीन बड़ा भीन आरोहिकरम अवरोहिकरम धन्यवाद